नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar J S astro Vastu में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग एक नए विषय की चर्चा को लेकर आए हुए हैं। हमने पिछले वीडियो में आपको IASYOG, प्रशासनिक सेवा के योग के बारे में बताया था और हमने एक कुंडली का अध्ययन किया था जिनका नाम था गोविंद जायसवाल जी, जो 2006 में IAS बने और उनकी कुंडली में हम लोगों ने अध्ययन किया था कि किस प्रकार रिक्शा चलाने वाले के बेटे IAS बन गए। जनरली कहा जाता है कि जो जैसा रहता है वैसा ही बनता है। अधिकांशतः लोग कहते हैं कि जो उच्च अधिकारी होते हैं उन्हीं के बेटे उच्च अधिकारी बनते हैं। राजा का बेटा ही राजा बनता है और गरीब का बेटा हमेशा गरीब ही होता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। हम लोग कुंडली के अनुसार देख सकते हैं कि किस प्रकार राजा का बेटा गरीब भी बन सकता है और गरीब का बेटा राजा भी बन सकता है। अर्थात कहने का मतलब है कि गरीब का बेटा भी यदि उनका लगन हो, मेहनत हो, आत्मविश्वास हो अपने ऊपर, और यदि उसकी कुंडली भी उसे साथ दे रही हो तो वो भी एक उच्च मकाम पहुंच सकता है, एक प्रशासनिक सेवा उच्च पद पर भी यह जा सकता है। तो आज हम लोग जो बात करेंगे, आज उन्हीं के कुंडली दोबारा फिर से बात करेंगे और Vedic Astrology के अनुसार हम लोग चेक करेंगे। पिछले वीडियो में हमने आपको Nadi astrology के बारे में बताया था, उसमें हम लोग खाली नंबर देखते हैं कि कौन सा ग्रह कौन सा नंबर बता रहा है, कौन सा मतलब कॉम्बिनेशंस बता रहा है। यदि शादी का कॉम्बिनेशंस होते हैं दो सात ग्यारह, यदि जॉब के कॉम्बिनेशंस, उच्च पदाधिकारी के कॉम्बिनेशंस, मैनेजमेंट कॉम्बिनेशन होते हैं तो दस ग्यारह छः दस ग्यारह छः ग्यारह इत्यादि बताता है। आज हम लोग Vedic Astrology में देखेंगे कि क्या इनका जो Vedic Astrology में जो कॉम्बिनेशंस है, जो ग्रह की स्थिति है, जो कुंडली है, वो भी हमें प्रशासनिक सेवा के बारे में बता रहा है कि नहीं बता रहा है, क्या IAS का योग बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो इनकी चर्चा आज हम करेंगे। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को SCRIBE अवश्य करें। नीचे लाल बटन है उसे दबाना ना भूलें। उसके दबाते ही नोटिफिकेशंस ऑन हो जाएगी और हमारे आने वाले वीडियो आपको समय पर मिल जाया करेगी। साथ में आप हमारे चैनल में जाके प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे वीडियो, संतान का योग, विवाह का योग, सरकारी नौकरी का योग, विदेश सेटलमेंट का योग इत्यादि भी बनाया है। साथ में हम कुंडली मिलान के वीडियो डाले हैं, आप उसे देख कर लाभान्वित हों।
तो अब चलिए हम लोग बात करते हैं गोविंद जायसवाल जी की कुंडली के बारे में। हम यहाँ पर इनकी लग्न कुंडली और नवांश कुंडली लगाएंगे और हम देखेंगे क्या सही में इनके लग्न कुंडली में प्रशासनिक सेवा के योग, IAS के योग, उच्च अधिकारी के योग बन रहे कि नहीं बन रहे। और भी हम लोग ग्रह की स्थिति, ग्रह के रोल, ग्रह के फल के बारे में भी चर्चा हम करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपकी देखिए कुंडली में आ रही होगी, आपकी स्क्रीन पर आ रही होगी एक कुंडली, लग्न कुंडली और नवांश कुंडली। आपको ये सातवें नंबर की लग्न कुंडली अर्थात तुला लग्न की कुंडली है। इससे पहले हम बताना चाहते हैं कि इनका डेट ऑफ बर्थ आपको 8 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी है और जन्म का जो समय है ग्यारह बज के पच्चीस मिनट में सुबह, और जन्म का जो स्थान है वो बनारस उत्तर प्रदेश का है। इनका जीवन बचपन में बहुत ही कठिनाइयों से गुजरा। ये तीन बहनों में से इकलौता भाई हैं। इनकी माता का देहांत सात साल के उम्र में ही हो गया था। फिर भी इनके पढ़ाई में लगन को देख के इसके पिताजी रिक्शा चलाते हुए भी अपना पेट काट काट के अपने बच्चे को एजुकेशन दिए और आज जाके ये उस लेवल पर पहुंच गए हैं कि जो बहुत सारे हमारे व्यक्ति, बहुत सारे जातक, बहुत सारे भाई बंधु लोग का ख्वाब रहता है कि हम भी एक दिन IAS ऑफिसर बनेंगे, हम भी एक दिन प्रशासनिक सेवा में जाएंगे, हम भी एक दिन कलेक्टर बनेंगे, डीएम बनेंगे। लाखों लोग हर साल एग्जाम देते हैं यूपीएससी में, लेकिन कुछ लोग ही पास करते हैं। ऐसी बात तो नहीं कि लाखों लोग जो एग्जाम देते हैं वो मेहनत नहीं करते हैं, सारे के सारे वह मेहनत करते हैं, लेकिन उनकी कुंडली में कुछ ऐसा कमी होगा जो उनको प्रशासनिक सेवा के योग में नहीं बना पाता होगा। तो जनरली कुंडली में हम लोग पहला घर देखते थे, लग्न का घर को देखते हैं और कर्म का घर को देखते हैं, साथ में हम लोग भाग्य का घर को देखते हैं और चतुर्थ घर और पंचम घर को भी देखा जाता है सरकारी नौकरी का योग, प्रशासनिक सेवा की योग। तो हम आप लोग से आग्रह करते हैं कि आप लोग भी अपनी कुंडली खोल के बैठ जाइए और हम जो बता रहे हैं वो आप देखिए अपनी कुंडली में क्या वो कुंडली में मैच कर रही कि नहीं कर रही है। यदि मैच कर रही है तो हंड्रेड परसेंट आप भी IAS से सेवा में जा सकते हैं, आप भी समाज का सेवा, देश की सेवा कर सकते हैं, आप भी IAS बन सकते हैं, आईएफएस बन सकते हैं, आईपीएस बन सकते हैं। ये हमारी पूरी तरह से पूर्ण हम गारंटी के साथ आपको देते हैं। यदि आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण भी करवाना हो तो वो भी मैं करता हूँ, आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। मैं आपकी कुंडली का विश्लेषण करके आपको मतलब पर्सनली बता सकूंगा कि आप में प्रशासनिक सेवा का योग है या नहीं है। तो ये चलिए कुंडली आ गई होगी आपके स्क्रीन पर। तो देखिए ये तुला लग्न की कुंडली है और लग्न में ही शनि महाराज बैठे हुए हैं, दिख रहा होगा आपको। साथ में देखिए धन भाव, जो दूसरा घर धन भाव कहलाता है, उसमें गुरु महाराज बैठे हुए हैं, केतु के साथ युति बनाए हुए हैं।
फिर आप देख सकते हैं, आप देखिए यहाँ पर कर्म भाव, दसवें भाव में आप देख सकते हैं, उसमें सूर्य, मंगल और चंद्रमा की युति बनी हुई है दोस्तों। और आप लाभेश, लाभ के घर में देखिए शुक्र और बुध की युति बनी हुई है, बहुत ही उत्तम युति बनी हुई है दोस्तों। यदि आप राहु को देखिएगा तो वो आयु भाव में बैठे हुए, आठवें घर में बैठे हुए हैं। उसी प्रकार यदि आप देखिए नवांश कुंडली में, तो नवांश कुंडली में आपको देखिएगा तो मकर लग्न की नवांश बन रही है, जिसके लग्न में ही सूर्य बैठे हुए हैं। उसी प्रकार आप देखिएगा शुक्र और बुध जो हमारे लग्न कुंडली डी वन चार्ट में जो लाभेश में बैठे हुए थे, वो आयु भाव में बैठे हुए हैं। इसी प्रकार हम लोग षडबल भी देखते हैं, तो हम लोग षडबल में देखते हैं कि सूर्य को एक अंक मिला हुआ षडबल में, मतलब प्रथम अंक, और गुरु को सातवां अंक मिला हुआ, सबसे खराब षडबल में गुरु कहला रहे हैं। उसी प्रकार चंद्रमा, शनि को दूसरा अंक मिला हुआ आपको षडबल में। उसी प्रकार क्रमानुसार मंगल, शुक्र, बुध इत्यादि को षडबल में मिला हुआ है। तो हम लोग सबसे पहले क्या देखते हैं? हम लोग सबसे पहले लग्न को देखते हैं। हमारा यदि लग्न मजबूत होगा, हमारा लग्न बलवान होगा, तभी हम कुछ कार्य कर सकते हैं, तभी हम कुछ कार्य करने के बारे में सोच सकते हैं, तभी हम उस कार्य में सफलता पा सकते हैं। यदि हमारा लग्न कमजोर कमजोर रहेगा तो हम चाह के भी कुछ नहीं कर सकते, हमारा शरीर जवाब नहीं देगा, हमारा मन, हमारा बुद्धि उस समय हेल्प नहीं करेगा। लग्न कौन सा? सातवां नंबर की राशि दिख रही होगी, सातवां नंबर तुला राशि। तो लग्न क्या मजबूत है? हाँ मजबूत है। क्या लग्न में शनि बैठे हुए हैं, शनि लग्न के जो मालिक हैं वो शुक्र होते हैं, वो शनि के साथ मित्रता है, शनि भी इसको दोस्त मानता है, शुक्र भी इन्हें दोस्त मानता है। और प्लस किसी भी बुरे घर की दृष्टि उस पर नहीं पड़ रही, थोड़ा मोड़ा मंगल की दृष्टि पड़ रही होगी, आप देख सकते हैं चौथे दृष्टि से वो मंगल लग्न को देख रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि लग्न हमारा अच्छा है। अब लग्न के लग्नेश को देखिए, लग्नेश की क्या स्थिति है? लग्नेश क्या किसी बुरे घर में बैठे हुए हैं? क्या किसी बुरे ग्रह के, शत्रु ग्रह के साथ बैठे हुए हैं? तो हम यहाँ लग्नेश को देख रहे हैं, वो हमारे लाभेश में बैठे हुए हैं, लाभ भाव में बैठे हुए हैं, मतलब अच्छा है। साथ में बुध के साथ बैठे हुए हैं, वो भी अच्छा है। बुध शुक्र को दोस्त मानता है, शुक्र भी बुध को दोस्त मानता, दोनों को दोनों शुभ ग्रह भी हैं। थोड़ा सा इसमें भी लग्नेश में है कि वो शत्रु राशि में बैठे हुए हैं, क्या पांच नंबर की राशि है, मतलब सिंह राशि, सूर्य की राशि, सूर्य शत्रु मानते हैं उनको। अब हम लोग लग्न के कारक को देखते हैं। लग्न के कारक कौन होते हैं? सूर्य होते हैं। लग्न से अपना शरीर को देखते हैं, अपने प्रकाश को देखते हैं, अपने प्रभाव को देखते हैं हम लोग हैं, अपने सेल्फ को देखते हैं हम लोग हैं, ऊर्जामान शक्तिमान को देखते हैं लग्न से। उनके कारक कौन? सूर्यदेव है। सूर्यदेव कहाँ बैठे हैं? देखिए कर्म के भाव में बैठे हुए हैं। कर्म के भाव में सूर्यदेव वहां पर दिग्बली भी होते हैं, दिशा बली, वो दिशा उनका सबसे बली स्थान कहलाता है दोस्तों। इस प्रकार यदि ओवरऑल देखा जाए तो लग्न हमारा ठीक है।
अब चलिए हम लोग बात करते हैं भागेश को। भागेश कौन सा हो गया? देखिएगा भागेश आपका यहाँ पर तीन नंबर लिखा हुआ है नौवें घर में। तीन नंबर अर्थात मिथुन राशि, उसके स्वामी कौन हो गए? बुध हो गए। तो आप देख सकते हैं कि बुध कहाँ शुक्र के साथ, शुभ ग्रह के साथ लाभेश में बैठे हुए हैं, अर्थात हमारा भाग्य भी बढ़िया है। और साथ में आप ये भी देख सकते हैं कि अब हम लोग बात करते हैं कर्म भाव, दसवें भाव के बारे में। हमारे कर्म भाव से ही हम लोग प्रशासनिक सेवा को देखते हैं, हम लोग सरकारी नौकरी को देखते हैं, उच्च पद के योग को हम लोग कर्म भाव से देखते हैं। कर्म भाव हमारा नेम फेम स्टेटस सारा कुछ बताता है। और आप यहाँ कर्म भाव में देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ सूर्य बैठे हुए हैं, चंद्रमा बैठे हुए हैं और मंगल बैठे हुए हैं। सूर्य और मंगल दसवें घर में बैठते हैं तो दिग्बली होते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारा कर्म भाव भी बहुत बढ़िया है। और हम लोग जो भी प्रशासनिक सेवा और आपको सरकारी योग की सेवा के बारे में जब चर्चा करते हैं तो कौन से ग्रह इसके कारक हैं? तो सूर्य इसके कारक हैं, चंद्रमा इसके कारक है। यदि हम लोग पुलिस में, हम लोग डिफेंस में जाना चाहते हैं, हम लोग IPS बनना चाहते हैं, हम लोग किसी मतलब सिक्योरिटी सिस्टम में जाना चाहते हैं, उसके लिए हमारा मंगल को भी मजबूत होना चाहिए। वो भी देखिएगा दसवें घर में बैठ के वो भी दिग्बली है। तो हम यहाँ क्या देखते हैं? सूर्य, सूर्य मजबूत स्थिति में है, दसवें घर में बैठे हुए दिग्बली है, साथ में वो अपनी सतवीं दृष्टि से चौथे घर को देख रहे हैं, सुख घर को देख रहे हैं, उसको बढ़ोतरी कर रहे हैं सूर्य। आप अपनी कुंडली में ये चेक कीजिए क्या ये सारे चीज बन रही कि नहीं बन रही। यदि आपको यदि किसी चीज़ की परेशानी आ रही है, आप किसी बारे में हमसे हेल्प लेना चाहते हैं, आप अपने कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं, दिखवाना चाहते हैं कि हमारे kundli में सरकारी योग है कि नहीं है, तो आप हमसे बेझिझक कंसल्ट कीजिए दोस्तों। मैं आपको हंड्रेड परसेंट सटीक जवाब दूंगा आपको। अब हम लोग कुछ बात करते हैं योग के बारे में। देखिएगा सबसे बढ़िया योग इसकी कुंडली में आपको सस्य योग नामक पंच महापुरुष योग बन रहा है। वो हमारे शनि ग्रह से बनता है। यदि शनि ग्रह हमारे केंद्र में या स्वराशि में हो या उच्च की राशि में बैठे हो तो सस्य योग का निर्माण करते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि शनि महाराज लग्न में बैठे हुए, मतलब केंद्र में बैठे हुए हैं, प्लस सतवें घर में, सतवें राशि में बैठे हैं, ये इनकी उच्च की राशि होती है दोस्तों।
तब यहाँ सस्य योग आपको बन गया। इनकी थोड़ी शक्ल सूरत खराब हो गई, लेकिन ऐसे व्यक्ति, ऐसे जातक बहुत उच्च पद पर जाते हैं, राजा तक बनाता है। यदि ये पॉलिटिकल फील्ड में जाएंगे, भविष्य में जाना ही जाना इनको पॉलिटिकल फील्ड में है तो मंत्री बनाएगा इन्हें, मुख्यमंत्री, वित्त मंत्री। यदि इनकी किस्मत और अच्छा, यदि सारे ग्रहों का योग गोचर में मिले तो हो सकता है ये प्रधानमंत्री भी बन जाए दोस्तों। दूसरा योग देखिए, इनका लक्ष्मी नारायण का योग बन रहा है दोस्तों। सूर्य बुध की यदि युति किसी भी भाव में छः आठ बारह छोड़ के यदि होती है तो ये लक्ष्मी नारायण का योग बनाता है। मतलब इसमें धन धान से संपूर्ण इनका जीवन व्यतीत होगा, भोग विलास सारे कुछ इनको मिलेगा। हमारे शुक्र और देखिएगा बुध कहाँ बैठे हुए हैं, लाभेश घर में, लाभ के घर में बैठे हुए हैं। और साथ में यदि आप यदि ये देखिएगा तो शुक्र लग्न के स्वामी हो गए और आपको आयु भाव के स्वामी हो गए। आयु भाव मतलब क्या हो गया, आठवें घर से हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि अनअर्न मनी को देखते हैं हम लोग हैं, छिपा हुआ धन को देखते हैं, छिपा हुआ गुण होता है आपको, छिपा हुआ आपका खजाना मिल सकता है इनको, अर्न अनअर्न मनी इन्हें प्राप्त हो जाएगी। अब बुध कहाँ बैठे हुए हैं, बुध किनके स्वामी हो गए, देखिएगा भाग के स्वामी हैं प्लस बारहवें व्यय के स्वामी हैं, अर्थात इनका मतलब इनका भाग्य भी साथ देगा धन कमाने में। हो सकता है विदेश से भी इनको धन मिल सके, हो सकता है यदि हॉस्पिटलाइजेशन का कुछ वर्क करेंगे वहां से बहुत सारे धन इनको प्राप्त होगा दोस्तों। इसी प्रकार हम लोग कुंडली को देखते हैं दोस्तों कि या क्या हमारी कुंडली में प्रशासनिक सेवा के योग है कि नहीं है, सरकारी नौकरी के योग है कि नहीं है, क्या हम उच्च पद को प्राप्त कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या है, कर्म भाव को देखना, लग्न भाव को देखना, साथ में भाग्य भाव को। यदि भाग्य हमारा साथ देगा तभी हम IAS बन सकते हैं, आईपीएस बन सकते हैं। प्लस आप यहाँ एक चीज और गौर नोट कीजिए दोस्तों, गुरु को देखिए, गुरु कहाँ बैठे हुए, धन भाव में बैठे हुए हैं, वहां से क्या कर रहे हैं देखिएगा, अपनी नौवीं दृष्टि से सूर्य को भी देख रहे हैं, शनि को भी दे, सॉरी सूर्य, सूर्य को देख रहे हैं, मंगल को देख रहे हैं और चंद्रमा को देख रहे हैं, साथ में कर्म भाव को भी देख रहे हैं, अर्थात बढ़ोतरी कर रहे हैं, प्रभाव दे रहे हैं, शुभ फल दे रहे हैं कि तुम मेहनत करोगे, तैयारी करोगे, अवश्य सफलता मिलेगी। साथ में यदि आप देखिएगा तो गुरु पराक्रम भाव के स्वामी हैं और आपको रोग कष्ट नौकरी भाव के स्वामी, छठे के स्वामी हैं और छठे घर को खुद देख भी रहे हैं। यदि किसी भी प्रकार की नौकरी से परेशानी आएगी तो गुरु उसे प्रभाव को काट देंगे, काहे को अपनी पांचवी दृष्टि से अपने छठे घर को देख रहे हैं।
और नौकरी के बाद हम लोग शनि को भी देखते हैं, क्या कि शनि हमारा स्थिरता देता है किसी भी काम को। यदि कोई जॉब कर रहे हैं तो ट्रांसफरेबल ना हो, स्थिरता देता है शनि। शनि खुद महाराज केंद्र में बैठ के, उच्च की राशि में बैठ के, मित्र की राशि में बैठ के बहुत ही बली हैं दोस्तों। इसी प्रकार हम लोग कुंडली का अध्ययन करते हैं दोस्तों, और इनका जो टाइम रेक्टिफिकेशंस भी हमें करना पड़ा, क्या है कि इनकी जो भी कुंडली थी, डेट ऑफ बर्थ हमें नेट से मिला था, इनकी डेट ऑफ टाइम हमें नेट से नहीं मिला था। तो रेक्टिफिकेशंस करते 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 जाके ये टाइमिंग परफेक्ट इनका मिला। कुछ कुछ और इनकी जीवनी पढ़ने से उनके बारे में, एजुकेशंस के बारे में जानकारी मिली, उनकी माता के बारे में जानकारी मिली कि सातवें साल में इनकी माता का देहांत हो गया था। उसके आधार पर हमने इनका टाइम निकाला दोस्तों। ये परफेक्ट टाइम है, विश्व सूत्रों से मालूम चला है कि हाँ ये टाइम लगभग सही है। इसी प्रकार यदि आप लोग को भी कुंडली दिखानी है मुझसे, बेझिझक बिना कोई संकोच किए आप हमसे संपर्क करें, हम आपकी कुंडली का विश्लेषण करके बताएंगे कि क्या आपकी कुंडली में प्रशासनिक सेवा का योग है कि नहीं है, सरकारी सेवा का योग है कि नहीं है, है तो कब है। क्या कि उसके लिए मेहनत करना पड़ता है दोस्तों, गोचर को भी देखना पड़ता है। मान लीजिए आपके चार ग्रह दिखा रहे हैं, योग है, लेकिन गोचर में कभी वो बैठ ही नहीं पा रहे हैं तो नहीं हो पाएगा। मान लीजिए गोचर आपको पचास साल के बाद बैठ रहा, बीस साल के बाद बैठा, तो उस समय तक तो आपका उम्र पार हो जाएगा। इसी प्रकार आप लोग अपनी कुंडली का विश्लेषण कर सकते हैं खुद भी और करवा भी सकते हैं। हमें आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगे तो कृपया एक बार फिर से कहना चाहता हूँ, सब्सक्राइब अवश्य करें दोस्तों, और लाइक और शेयर करना कदापि इतना बोले। शेयर करने से क्या होता है कि आपके दोस्त, आपके परिवार के पास ये वीडियो जाएगी, वो उसे देखेंगे और उससे वो शिक्षा ग्रहण करेंगे। मैं ऑनलाइन क्लास भी देता हूँ दोस्तों, यदि आप लोग इच्छुक है ऑनलाइन क्लास करने का तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।